दोस्तों नमस्कार। इन दिनों जहां इस साल होने वाले world cup की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं, तो वहीं इसका आकलन या ये कहिए कि मुआयना भी ICC कर रहा है। ICC पिछले कुछ दिनों से जुड़ा हुआ है और यह अभियान उसका अगले कुछ दिनों तक जारी रहेगा और से उसमें हेलीकॉप्टर से भी उसका आकलन किया जा रहा है, देखा जा रहा है क्या सुविधाएं हैं क्या नहीं है, और उसमें उचित सुझाव भी दिए जा रहे हैं ICC की तरफ से। और इसमें जो पूरा जो ICC ने अपना दल बना रखा है उसमें security से जुड़े हुए लोग भी हैं, उनके अपने अधिकारी हैं, इवेंट से जुड़े हुए लोग हैं, और तो और ब्रॉडकास्टर जो ब्रॉडकास्टिंग के जो experts हैं उनको भी इस टी-, इस टीम में शामिल किया गया है। जो venues हैं world cup के और उनके अलावा जो प्रैक्टिस वेन्यू हैं जहां पर warm-up matches होने हैं उनका भी निरीक्षण किया जा रहा है। और इसमें अगर देखा जाए तो आ, कई चीज़ें सामने आई हैं। 25 जुलाई को जो है Wankhede Stadium में इसका पूरा आकलन किया गया और पूरा संतोष जाहिर किया गया, सेटिस्फैक्शन अपना जो है ICC टीम ने जताया है। और सोमवार को एपेक्स काउंसिल की मीटिंग होनी है, वहां पर टिकटों की दरें क्या होंगी, कितने में की, उनके टिकटें, टिकटों की राशि क्या होगी, वो सब तय किया जाएगा। और इसके साथ ही 26 जुलाई को जो है, ये टीम जो है चेन्नई गई थी चेपक स्टेडियम में उसका आकलन करने के लिए, फिर त्रिवेंद्रम गई, त्रिवेंद्रम स्टेडियम में warm-up मैच होने हैं। और 27 जुलाई को, और उसके बाद जो है 28 जुलाई को, 27 जुलाई को त्रिवेंद्रम में मैच है और 28 जुलाई को जो है शुक्रवार को बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में भी इसका आकलन किया गया ICC की टीम द्वारा। और इतना ही नहीं, ICC टीम ने कॉर्पोरेट बॉक्सेस और त्रिवेंद्रम मैदान में जो प्लेयर्स का जो एरिया है उसको लेकर थोड़े से मॉडिफिकेशन के सुझाव दिए हैं कि इसमें ये कुछ बदलाव किए जाने चाहिए। और इस समय जो है जब मैं आपके सामने ये रिपोर्ट पेश कर रहा हूं, जो टीम है ICC की, जिसमें security से जुड़े हुए लोग हैं, इवेंट से जुड़े हुए लोग हैं, ब्रॉडकास्टिंग से जुड़े हुए experts हैं, ये सब नरेंद्र मोदी स्टेडियम Ahmedabad का आकलन कर रहे हैं। इसके बारे में जो कुछ उनको फीडबैक मिलेगा, जो कुछ उनको लगेगा, उसके बारे में अपना मॉडिफिकेशन या अपनी राय वो जरूर देंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि Ahmedabad और उसके बाद जो है उप्पल में 31 जुलाई को जाएंगे हैदराबाद के उप्पल स्टेडियम में, और उसके बाद दिल्ली, धर्मशाला, कोलकाता और गुवाहाटी में भी उनका ये दौर जारी रहेगा। तो इस तरह से कहां-कहां किन-किन क्षेत्रों में सुधार की जरूरत है, प्लेइंग जोन क्या है, और खास तौर पर अगर देखा जाए तो ऑपरेशनल मैटर्स पर ही उन्होंने अपने टिप्पणियां दी हैं। उसके अलावा बाकी प्लेइंग जोन जो है उस पर उन्होंने कुछ नहीं कहा, बाकी सारी चीजें उनको मुकम्मल लगी। लेकिन जो कमी पेशी है वो मामूली सी इस बात को लेकर है कि यहाँ पर कारपोरेट बॉक्सेस की स्थिति क्या है, कहां पर होंगे, और उसके अलावा उन्होंने प्राइजेज को लेकर भी जो है अपने विचार रखे, अपनी तरफ से राय दी उन्होंने। तो इस बारे में सोमवार को अंतिम फैसला ले लिया जाएगा एपेक्स काउंसिल की मीटिंग में। तो उम्मीद करनी चाहिए कि ये आयोजन जो है भारत में होने वाला world cup जो है एक तरह से भव्य आयोजन होगा और ये world cup भारत जो है अकेले अपने दम पर करवा रहा है होस्ट होते होने के नाते, क्योंकि इससे पहले अगर उन्नीस सौ सतासी में देखें तो पाकिस्तान होस्ट था हमारे साथ। उसके अलावा जब भी आयोजन हुए, चाहे वो 2011 का हो, उन्नीस सौ छियानवे का हो, तो हमारा कोई ना कोई को पार्टनर जरूर रहा, लेकिन यहां पर हम अकेले दम पर इसको आयोजित कर रहे हैं ICC की मदद से। अपनी राय दें कमेंट सेक्शन में जाकर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।